मित्रों जै मतादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चै मतादी जरूर लिखे मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों चंद ग्रहन के दोरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप से रिक्वेच्ट है कि अभी तक इस चैनल को सजब्राइब नहीं किया है, तो सजब्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइग करेंगे, और जादे से जादे सेर करेंगे मित्रों चन्द ग्रहन पर कुछ कारी करना वर्जित मना गया है लेकिन चन्द ग्रहन के दोरान कुछ उपाय बेहत लापदायक साबित होते हैं आपको बता दें की चन्द ग्रहन लगने से पहले ही इसनान पूजापाठ फोजन आदि कर सकते हैं चंद ग्रहन काल में घर में सांती बनाकर रहना लबदायक होता है। चंद ग्रहन में दान करना बहुत फायदे मंद माना जता है। जो तिसी बताते हैं कि चंद ग्रहन के बाद घर को साप करके गंगा जल का छिरकाव करना सुब होता है। चंद ग्रहन के दोरान किसी भी खाने पीने की चीज पर तुलसी का पत्ता अवसे रखना चाहिए। चंद ग्रहन काल में भोजन पकाना भोजन खाना आदे करना वर्जित माना गया है। इस दोरान घर में कलह ना करें और ना ही सारेरिक संबंद बनाएं। गर्वत्ती मैलाओं को घर से बाहर निकलने से बचना चाहिए।